अध्याय बीस खाद सुरक्षा या उसके परिवार वालों को भूखा रहना पड़ता होगा इन सब बातों पर आप अपने सिक्षक से चर्चा करें आईए हम कुछ इस्थितियों का अध्यन करते हैं मद्र प्रदेश के सूखे की तस्वीर लगभक असी वर्षपूर्व मद्र प्रदेश के पक्ष्मी निमाण शेत्र में भयंकर अकाल पड़ा उस इस्थिति में लोगों ने इसका सामना कैसे किया एक शाला के बच्चों द्वारा अपने बड़े बुजुर्गों से उनके अनुभ़ पूछे गया और उसका दस्तावेजी करन किया गया उसका एक द्रश्य नीचे प्रस्तुत है अकाल में कुछ नहीं पका जिसको जो मिला वह खा जाता था पेड़ की पत्ती, छाल, किसी भी चीज को पीस कर खा जाते थे अकाल के समय जंगल की भाजी भी नहीं मिलती थी अनाज बहुत महंगा था पहले एक रुपय का पांच किलो अनाज मिलता था मगर अकाल में पांच रुपय का एक किलो भी मिलना कटिन था इसलिए लोग जुआर की राबडी पीते थे राबडी जुआर को पानी में घोल कर उबाल कर बनाई जाती है अनाज की कमी के कारण यह राबडी इतनी पतली बनाते थे कि जब थाली में लेकर इसे पीने बैठते थे तो घर के चत के डांडों की परचाई उसमें दिखाई देती थी पेडों के तनों के छिलकों को बाजरे के साथ पीस कर रोटी बना कर खाते थे अनाज बहुत महंगा था एक मुठी दाना और मटका फर पानी पी कर जिये पेड के सभी भाग को खाया, मिट्टी भी खाई बंगाल के अकाल की तस्वीर वश उनिस्टिरालिस में बंगाल में आए भैंकर अकाल से लगभग 30 लाख लोगों की मृत्ति हुई अनाज उतपादन में थोड़ी से कमी से इस अकाल के शुरुवात हुई अनाज उतपादन की थोड़ी कमी ने ऐसा दुस्चक्र बनाया की भैंकर अकाल का रूप ले लिया खराब मोसम के कारण अनाजो के उतपादन में थोड़ी गिरावट आई विदेशों से भी अनाजों का आयात प्रभावित हुआ अनाजों की थोड़ी कमी से व्यपारी वर्ग द्वारा जमा खोरी की जाने लगी जिससे अनाजों की कीमतों में वृद्धी होनी शुरू हो गई क्रिशक वर्ग द्वारा भी अपनी खाद्यान आवशकताओं एवं बचाओं को देखते हुए अनाजों को बाजार में बेजना काफी कम कर दिया जिससे पुना अनाजों की कीमतों में तेजी से वृद्धी होने लगी वही सरकार द्वारा भी जमा खोरी मूले वृद्धी रोकने वक्षाद्यान आपूर्ती बढ़ाने पर कोई प्रयास नहीं किया गया परणाम स्वरूप अनाजों की कीमतों में बेताहाशा वृद्धी होने लगी इन आस्मान चूती कीमतों पर गरीब वर्ग का कुछ समू जैसे द्यानिक मजदूर, मचवारे, बढ़ाई, सामान धोने वाले आदी अनाजों की पहुँच से अपनी कम आय के कारण दूर होते गया और अन्त में व्रिहत पैमाने पर भूख से मरने का मनजर शुरू हो गया दिर्ड कालीन अद्रिश्य भूख चित्र क्रमांक 20.3 के तस्वीरों को देखने से हमें ऐसा लगता है कि ये सभी लोग स्वस्थ हैं परंतु ऐसा नहीं है वास्तों में ये लोग भी कुपोशन की शिकार है ऐसे लोगों की तादाद बहुत ज्यादा है ऐसे लोग शारीरिक रूप से तो लगभक समाने दिखते हैं परंतु आंतरिक रूप से कमजोर रहते हैं वास्तों में ये अद्रिश भूख के शिकार है ऐसे नहीं कि ये लोग भोजन नहीं करते अपितु अपनी अलपाय और गरीबी के कारण हर रोज परियाप्त मात्रा में भोजन नहीं ले पाते आप परियाप्त भोजन लेने की इस्थिती यदि लंबे समय तक चलती है तो दिर्ग्रकालीन भूग की इस्थिती बन जाती है जो कि इनके स्वास्थ के लिए बेहत खतरनाक है यह इस्थिती पोशन सर्वेक्षन से समझ में आती है जिसके बारे में आप इस अध्याय में आगे पढ़ेंगे क्या है खाद सुरक्षा? उपर्योक्त दी गई तीन घटनाएं भूग से पीडित लोगों की व्यथा व्यक्त कर रही है खाद सुरक्षा की अवधारना इसी संदर्व पर आधारित है किसी भी इनसान को जीवित रहने के लिए जितनी वायू वजल की आवशक्ता होती है उतना ही उसे भोजन की भी आवशक्ता है सभी लोगों के लिए पर्याप्त एवं पौश्टिक भोजन की उपलब्धता उसकी पहुँच और उसे प्राप्त करने की शमता ही खाद सुरक्षा है खाद सुरक्षा के तीन प्रमुक आयाम है पहला भारत में खाद पदार्थों की उपलब्धता दूसरा सरकारी योजनाओ द्वारा खाद पदार्थों की पहुँच तीसरा बाजार और क्रेशक्ती भारत में खाद सुरक्षा सुनिश्रीत करने के लिए वर्ष 2013 में भारत सरकार द्वारा खाद सुरक्षा कानून बनाया गया जिसे खाद का अधिकार कानून भी कहा जाता है यह कानून देश के अधिकांश लोगों पर लागू होता है जिसके अंतरगत पात्र परिवार को प्रतेक महीने रियायत मूले पर खाद्यान उपलब्ध कराया जाता है हमारे 36 गड़ राज्य में लोगों को खाद्यानों की पर्याप्त मात्रा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से 36 गड़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012 पारित किया गया जिसमें कहा गया है कि यह राज्य के निवासियों के लिए खाद्यान की पर्याप्त मात्रा तथा अक्षय आहार की अन्यावशक्ताओं की पहुँच सुनिश्चित कराते हुए उन्हें सम्मान जनक जीवन यापन करने के लिए सद्य उचित मूले पर खाद तथा आहार सुरक्षा उपलब्ध कराने एवं उससे संबंधित अत्वा अनुशांगिक विश्यो हेतु अधिनियम है भारत में खाद पदार्थों की उपलब्धता खाद्यानों की पर्याप्त उपलब्धता से ही खाद सुरक्षा के उद्देश्यों को पूरा किया जा सकता है खाद्यानों की उपलब्धता का संबंध सभी प्रकार के अनाजों जैसे गेहूं, चावल, दलहन, तिलहन तथा मोटे अनाज आदी से है विगत पांच दशकों में विभिन योजनाओं के क्रियानवेन के प्रयास के फल सरूप, देश के खाद्यान उत्पादन में काफी व्रिधी हुई है आजादी के समय से अब तक खाद्यान उत्पादन में लगभग चार गुने से ज़्यादा की वृद्धी हुई है इसे हम अग्रांकित सार्णी से समझ सकते हैं उपर्युक्त आंकडों को देखने से ज्याद होता है कि आजादी के समय हमारा देश गंभीर खाद संकट से गुजर रहा था उस समय खाद्यापूर्टी को बनाए रखने के लिए सरकार को विदेशों से 4.8 मिलियन टन अनाज आयात करना पड़ा बाद में कुछ वर्षों में जनसंक्या व्रिद्धी के साथ साथ खाद्यान उत्पादन में भी व्रिद्धी हुई फिर भी खाद्यापूर्टी बनाए रखने के लिए सरकार को कुछ खाद्यान आयात करना ही पड़ा सत्तर के दशक के बाद अनाजों के उत्पादन में तेजी से व्रिद्धी होने लगी जिससे आत्म निर्भरता बढ़ी और खाद्यानों के आयात में भी कमी होने लगी आजादी के समय सभी अनाजों जैसे गेहूं, चावल, दलहन, तिलहन एवं मोटे अनाजों के कमी थी योजनाओं के फलसरूप सभी अनाजों के उत्पादन में व्रिद्धी होई परन्तु चावल एवं गेहूं में तुलनात्मक रूप से अधिक व्रिद्धी होई तथा मोटे अनाजों, दलहन एवं तिलहन के उत्पादन में अपेक्षित वृद्धी नहीं हुई जबकि ये अनाज पौश्टिक्ता से भरपूर होते हैं तालिका क्रमांग 20.1 के आकड़ों के विसलेशन से पता चलता है कि हमारे देश में खाद्यानों का उत्पादन बढ़ा है उपलब्धता को समझने के लिए केवल उत्पादन को देखना जरूरी नहीं है बलकि हमें प्रतिवेक्ति खाद्यान उपलब्धता को जानना होगा प्रतिवेक्ति उपलबध्ता हमें आत्मे निर्भरता का संकेत देती हैं तथा सभी लोगों के लिए खाध्यान उपलबध्ता की संभावना दर्शाती है प्रतिवेक्ति प्रतिदिन खाद्यान उपलब्धता की गड़ना करने के लिए हम खाद्यानों की कुल उपलब्धता को कुल जन संख्या से भाग देकर वार्षिक उपलब्धता ग्याद करते हैं तथा उसमें 365 दिन यानि एक वर्ष का भाग देने से प्रतिवेक्ति प्रतिदिन खाद्यान की उपलब्धता प्राप्त होती है। उपरियुक्त आकडे तालिका 20.1 पराधारित है। तालिका से पता चलता है कि प्रती दिन प्रति वेक्ति खाद्यान उपलब्धता की मात्रा थोड़ी बढ़ी है, परंतु जनसंक्य वृद्धी की तुल्ना में यह पर्याप्त नहीं हैं. हमें के वर अनाजों के सेवन से ही पर्याप्त पोशक्तत तो प्राप्त नहीं होते अपितु हम फल, सबजी, दूद, मांस, अंडा, आदी से भी अपनी खाद आवशक्ताओं की पूर्ती कर सकते हैं इन पदार्थों का सेवन संतुली ताहार के दृष्टी से एक अच्छा संकेत है